सब्सक्राइब करें हमारा ओफिशिल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन जी 51 लोगों की मृत्यू हुई है और 500 लोग अस्पतालों में उप्चार के लिए हैं इसकी पुनागृती देश में कहीं ना हो इस उमीद के साथ हम लोग अपनी दलगत राजनीती से उपर उठकर इस विशे पर चर्चा करेंगे इसकी मैं उमीद तो जरूर कर सकती हूं लेक इसे ही इंवेस्टिगेशन सामने आती हैं तो पता चलता है कि अंकित शर्मा नाम का एक आईवी के अफसर को 400 बार चाकू मारा गया और पोस्ट मॉर्टम में उसकी अंतणियां यानि इंटेस्टाइन खीच कर बाहर निकाली गई हो आप मुझे बताएं किस दंगे में इस तरीके की हरकत करने का समय होता है और अरे सुनने की कुवात रखिये जी सुनने की कुवात रखिये मैं आपको मैं आपको ये इसलिए कहना चाहती हूं कि इस तरीके की घ्रणा और नफरत इस तरीके की घ्रणा नफरत सिरस एक कट्टर पंती ही कर सकता है और उस कट्टर बा डीटेल में जाया जाए तो सीलंपूर का वो इलाका है जहां 2018 में ISIS का एक मॉड्यूल तोड़ा गया था और बहुत सारे बॉम और बाकी चीजें 2019 में उस जखीरे को निकाला गया था तो इसके पीछे ये साज़िशे भी सामदे आई है कि PFI के लोगों की कुछ फंडिंग है ISIS से जुड़े हुए लोगों को इकठा कर रहे है और George Soros नाम के व्यक्ति ने जो कि एक हंगरी से निकला हुआ व्यक्ति जो कि आज American citizen है बहुत बड़ा businessman है एक बिलियन डॉलर उसमें देने का कि भारत के nationalism को खत्म करने के लिए उसमें प्लेज किया है और उसकी जो संसा है global society, open societies उसमें board member कोई और नहीं बलकि हर्ष मंदर है जो कि NAC के भी member थे और National Advisory Council किसने बनाई थी, कब बनाई थी, किस कारण से बनाई थी उसका जवाब तो मुझे 100% मालूम है, अधीर जी को बहुत अच्छे से पता होगा और साथ ही जब अधीर जी ने इस तरीके की बाते की है तो मैं इनको मुसालमी का एक और कांज बता देना चाहती हूँ इन्होंने का कि हटगेवार के गुरू मुसालमी थे तो शायद उनको पता नहीं कि आपके पीछे जो व्यक्ति बैखें उनके नाना जी मुसालमी की आर्मी में काम करते थे ये भी ज़रा पता कर लीजेगा तो इतिहास के कुछ पन्ने ऐसे होते हैं जो कि हमेशा याद रखे जाते हैं अब जब आप दूसरों के घावों को कुरेते हैं तो याद करिए कि वो आपकी तरफ भी जरूर उठेंगे प्रशन दुख की बात ये है कि इन सब सीजों से एक बात सामने आई कि एक संगठित रण नीती थी और ये संगठित रण नीती उनी शक्तियों द्वारा एक शक्ती प्रदर्शन का तरीका था जो कि आज राजज्यतिक समर्थ अपना खोच चुके हैं और इस पूर्भियोजित साज़िश के तहट इस काम को मुकमल किया गया फारुक सैजल, सैजल फारुक नाम के व्यक्ति जो कि राजधानी स्कूल के नाम से एक स्कूल चलाते है उनका स्कूल सलामत है लेकिन अरुन नाम के एक स्कूल को जला दिया जाता है दोनों भगल में हैं ताहिर हुसेन की इमारत ताहिर हुसेन आपने आम आदमी पार्टी का जिक्र किया तो मुझे लगा कि मैं पीछे ना रह जाओं आपसे तो मैं नाम लेकर बताना चाहती हूँ ताहिर हुसेन जो की आम आदमी पार्टी के पाश्चद है उनके घर की इमारत से कई सारी बॉम फेके गए केटापूल्ट यानि गुलेल जिसको कहा जाता है वो गुलेल अरे तु गुलेल का इस्तिमाल हुआ और गुलेल का इस्तिमाल इस दंगे में बंदूक और गोला बारी से भी कही आदिक घातक साबित हुआ आप मुझे बताईए किसके घर के उपपर लोहे के आंगल को जमा कर गुलेल रखी जाती है और एक साजिश के तहट हर दसने घर के उपर एक गुलेल पाई गई हर दसने घर को इंगित करके गुलेल पाई गई और इटो का जखीरा शाय दिल्ली ने पहले कभी नहीं देखा था ऐसा इटो का जखीरा जो है वो भी यहाँ पे पाया गया कि दिगं के सपाई करंचारियों को समझ नहीं आया कि यह सड़क बनाने की कुवायत है कि बोरियों में भरकर उनको उपर ले जाया गया मौल्टोवा जो कॉक्टेल है जिसे पेचल बंबादी फेका जाता है वो इस बारी कॉंटिटी में वहां मिले एसिड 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 अटाक महिलाओं ने उन मुस्लिम परिवारों की महिलाओं ने छट से किये जो कि कभी कोई सोच भी नहीं सकता और ये लोग अद्याग जी मुझे इन लोगों की बात देखते हुए एक शेर याद आ रहा है काच पर पारा चड़ाओ तो आइना बन जाता है लेकिन आइना दिखाओ तो पारा चड़ जाता है इन सकता पारा चड़ना तो स्वभाविक है अद्याग जी इस पत्त्रों का जखीरा तो हमने देखा ही और जिस तरीके से इने उपर पहुँचाया गया वो भी सोचने वाली बात है अंकित शर्मा नाम के व्यक्षी को चार्तों बार गाव किया और उसको मारा इने याद आना चाहिए इने याद आना चाहिए कि रतन लाल है कॉंस्टेबल को मारा गया गोलिया सीधे चलाई गई है और इस सब्के बीच में अमिज शर्मा डी सी पी पुलीस वालों का मैं नाम इस लिए ले रही हूँ जो बीज बचाब सर्में धंके इस पर साबू पाने के लिए उत्रे उनी के साथ मार्फित की गई है और वहाँ पर लगा लगा ताथ पीए के दिरोब में ऐसे हत्यारों का इस्सिमाल किया गया हिंसा की घटनाएं हिंसा की घटनाएं हिंसा की घटनाएं 24 सारीक को 12 बजे से शुरू हुई है हिंसा की घटनाएं 24 सारीक को 12 बजे से शुरू होकर 25 सारीक की 11 बजे रात तक खतम हो चुकी है यह इस सरकार की एफिशेंसी है कि 36 गंटे के अंदर उन्होंने इस सब पीजों पर काबू पाया जो लोग पुछ थे हैं पुलीस किया कर रहे थी गर्ये मंतरी क्या कर रहे थे मैं उनको बताना चाहती हूँ कि इस तरीके की मिसाइलों पर काबू पाने का काम कर रहे थे और ओल्ड मुस्तफवाबाद में सबसे अधिक एक मिंट एक मियन एक मियन किसी जातियों धर्म का नाम इस बहास में नहीं लेना है स्पीकर सार स्पीकर सार स्पीकर सार स्पीकर सार कुछ सच्चाई हैं जो प्रेस ने चुपाई हैं इसलिए मैं आपके अधेश का पालन करूँगी मैं आपके अधेश का पालन करूँगी स्पीकर सार मुस्तिफाबाद में सबसे अधिक गुलेल पाई गई हैं करावल नगर इट पथर बोरियां उन धरों पर पाई गए हैं मान ये सुलश ये आप नियम कानून की बाते बताते हो आप नियम कानून की पालना करते हो क्या अमान तुल्ला खान के जब बयानक बयान आते हैं तब ये लोग चुप रहते हैं कोई भी वेक्टी एक मैंने डारेक्शन दे दिये गए कोई भी वेक्टी जाती धर्म को इंकित पार्लेमेंट की डिवेट में नहीं करेगा अध्यक जी इट पत्थर और इस तरीके की चीजें जो की घरों के निर्मान के लिए उन घरों पर पाई गई गई हैं जहां पर निर्मान कारे चल ही नहीं रहा था और जहां पर निर्मान कारे चल रहा था वहां पर बोरियां खाली पाई गई हैं ये तो सही माइने में जाज का विशे है जाज की जो भी आएगा रिपोर्ट उसमें देखा जाएगा लेकिन करावल अगर शिविहाद जहां पर सबसे अधिक जो दंगे का और ये दंगा नह जी हिंसा थी उसमें जो पाया गया एक सड़क के दो चौराहे पर एक तरफ अलसंख्यों के मकान हैं दूसरी तरफ बहु संख्यों के मकान हैं सबसे हरानी की बात है कि अलसंख्यों के मकान को कोई नुकसान नहीं हुआ बहु संख्यों के सारे मकान दुकान तहस्त हो गई है अब आप मुझे बताईए अदेह जी यहां पर तो अदेह जी जरूरी नहीं जिन में सास नहों वो मुर्दा हो जिन में इंसानियत नहों वो भी कौन से जिन्दा है और उसकी लफ्तार जो हमें देखने को मिल रही है छोटी छोटी बच्चियों के सामने इन लोगों ने उनको निर्वस्तर करके भेजाए जो ट्यूशन से आ रही बच्चियां थे और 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 सिर्फ यही नहीं छटों के उपर खड़े होकर अश्लील हरकते अपने कपड़े उतार उतार के इन्होंने किया जो कि इस प्रिंसिपल का बयान है स्कूल के प्रिंसिपल का बयान है आप मुझे बताएगे इस सदन में बैठा हुआ कौन सा व्यक्ती साथ देने को राजी है बताएगे ऐसी हरकत के आप राजी है क्या है राजी है नहीं है ना अ और और इस सब के बीच में इस सब के बीच में इस सब के बीच में चाहे वो अमान तुल्ला खान थे चाहे वो ताहिर हुसेन थे और इस तरीके की चीजें सब के बीच में हुई है और वो सब बयान भी सब के सामने है लेकिन मैं आरी हूं कपल मिश्रा पर लेकिन इस सब के लि अद्याह जी, क्योंकि नाम लिए गए हैं तो जवाब तो देना पड़ेगा। ये घटना है 23 सरवरी की और इस सब के बीच में ब्लेम किया गया कपिल मिश्रा को कपिल मिश्रा को ब्लेम किया गया कपिल मिश्रा पे इल्जाम लगाया और उसको जिम्मेवाद ठहराया शारजिल इमाम की हरकतों के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवाद ठहराया ताहिर हुसेन की हरकतों के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवाद ठहराया अमान तुल्ला खान के बयानों के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवाद ठहराया उन लोगों को जिनोंने का कबर खुदेगी कपिल मिश्रा को जिम्मेवा ठहराया कि भारत के प्रधान मंतरी को जो कातिल कहने का रुद्बा रखते हैं कपिल मिश्रा को जिम्मेवा ठहराया जो अभी तक बहुत तमीज तहजीत की बाते कर रहे थे भारत के ग्रैम मंतरी को तड़ी पार कहने के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवार ठहराया वहाँ पर लड़कियों के सामने उल्टी हरकते जिन पुरुशुने की उनके लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवार ठहराया सारुक फैजल को बचाने के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवार ठहराया दिल्ली में उन लोगों को जिन लोगों की राजमीदी खतम हो चुकी है पैरो तले और जो किसी के कोई माइनॉरिटी वोट बांक की राजमीदी करते हैं उनको बचाने के लिए कपिल मिश्रा को किस-किस चीज़ के लिए जिम्मेवार ठहरा होगे जब ये सब राइटिंग के लिए इस सब हिंसा के लिए जिम्मेवार कुछ और ही लोग थे और ये किस तरीक है कब और मैं इसके लिए सही माइने में प्रेस के कुछ लोगों को जेन्यू जानिया आप इस पूरे प्रक्रण को देखिए आप पाएंगे कि ये सब चीज़ शुरू हुई सिये का सो कॉल विरोध को लेकर सिये के विरोध में सबसे पहले जेन्यू के कुछ छात्र खड़े हुए और सबने समझा ये तो सिये का विरोध है अब सिये का विरोध कि इसलिए कि कुछ अलसंख्यक जो कि पाकिस्तान में अलसंख्यक है भारत में 25-25 साल से पड़े हुए है उनको किसी सरकार में हिम्मत नहीं थी उनको नाजिक्ता देने की और उस सब के बाद में वो मामला शिफ्ट होता है जामिया में जामिया में पुलीस थोड़ी सक्षी करती है तो पुलीस को डिफेंसिव करके कि ये पुलीस जो है वो व्यक्ती की बोलने की आजादी के खिलास है ऐसा इल्जाम पुलीस पर लगा दिया जाता है तो पुलीस थोड़ी डिफेंसिव हो जाते कि मोधी जी के राज में सब को बोलने की आजादी हरकते करने की आजादी है आप शाहीन बाग से लेकर सारा प्रक्रण अगर आप देखते हैं जामिया के बाद में 14 दिसंबर 2019 को अरे उससे पहले की फुटेज भी देखो अध्यक जी अध्यक जी वो लाइब फुटेज उससे पहले की भी देखो जो मार्साक्तर के लाइबरी में मुपर गंचा बैठ पहन कर बैठ जाते किताबे बंध होके पढ़ना शुरू करते हैं वो फुटेज भी देखनी चाहिए अध्यक जी 14 दिसंबर को रामलीला मैदान में कॉंग्रेस की एक रैली होती है उस रैली में सोनिया जी का बयान है आरपार की लडाई होगी सड़कों पर सब निकलो प्रियंका जी का बयान है कि कायर होते हैं जो घर से नहीं निकलते राहुल जी यहां बैटे हैं भी काफी उतेजनात मक्त बयान दिये चौदा तारीक के इन सब बयानों के बाद 15 दिसंबर को शाहिन बाग में लोग बैठना शुरू कर देते हैं और शाहिन बाग 14 के बाद 15 से ये हर्ता शुरू होती है तीम महीने तक बिल्ली की सड़कों को रोग कर ये लोग बैठते हैं और उसके बाद 17 तारीक को उमार खालिक का बयान है कि डॉनाई ट्रॉम्प देश में आएंगे और हमें सड़कों पर उतरना हैं उनको बताना है कि हिंदुस्तान के हुक्मरान जंता के खिलास हैं 19 तारीक को वारिस पठान का बयान है कि हम 15 प्रतिश्यत भले ही हो 85 परसंट उतान के लिए पुलिस को जिंब्वार खेराएंगे उक्साने का काम और कटर पंदी का काम तो इस देश में बहुत दिन से चल रहा था और अरे भाईया अगर अगर रोप दिया हुता तो आप ही कहते हैं इस देश में बोलने की आजादी नहीं है अपने विचारों की आजा मानना है जब तक धरना हिंसात्मक ना हो तब तक पुलीस कारवाई नहीं करेगी अब धरना कब हिंसात्मक होगा ये बैठ के कौन ते करेगा ये कौन ते करेगा और जिन जजिस के इन्होंने नाम लिये इनको बहुत experience है जजिस के appointment से लेकर बाखी चीज़े लिखवाने का इसलिए ये जानते हैं क्या क्या होता है इनको ये नहीं पता कि बिना recommendation के सरकारे transfer नहीं करते हो transfer ही किया था transfer तो पहले हो चुका था मैं तो कहूंगी एक दिन कि IB की जो reports है ना अच्छ लोगों के बारे में उनको public कर देना चाहिए सबको समझ आ जाएगा कि किसका transfer क्यों करके हुआ है अद्याख जी अद्याख जी अद्याख जी अरे कर देना चाहिए अद्याख जी आपको आपको ये सोचकर मज़े कम से कम सोचकर ये दुख जरूर होता है कि इस देश के अंदर जहां हम विकास की राजनिती करना चाहते हैं और पिछले पाँच साल उसी विकास की राजनिती की है कुछ लोगों ने जब इस देश के अंदर लोगों को प्रधान मंत्री आवास योजना लोगों का मजब देखकर दिये गए थे जब ग्यास के सिलिंडर दिये गए तो मजब देखके दिये गए थे आयुश्मान भारत का फाइदा दिया गया तो मजब देखके दिया गया ये लोग कैसे उस बात को भड़का सकते हैं मैं I can think that rank and file of minority community may not understand the nitty-gritty of law खवाए पिलाने में लगे हूएं जिससे देश बिखरें यहीं कारण है अतलियत में तो कारण जै है कि वो लोग वो लोग जो इस्में आप आ कि अईशुने हूं गया परते ते और अगर मोगवकाश को तो जाहिर है 370 जो की टेंपरेरी प्रिविशन था कब का हड़ जाना चाहिए था तीन तलाग खानून ने कभी मानियता नहीं दी कब की हड़ जानी चाहिए थी सर मैं बताना चाहरी हूं आप सुनिए थोड़ा पेशेंट लिए राइस का संबन तो ये सब गुरू अप हो रहा था ना मैं अभी बताती हूं आपको थोड़ा पेशेंट ली समझिए तीन सो सतर तीन तलाग यूनिफर्म सिबिल कोड ये सब तो भारत के संबिदान में लिख्यूई चीजें हैं 1952 से आज तक खत्म हो जानी चाहिए थी लेकिन ये चीजें खत्म क्यों नहीं हुई ये खत्म इसलिए नहीं हुई क्योंकि एक इस्लामिक जमाद की एक वीटो पावर चलती थी और जिसको शासन में रावा था अगर वो उस नो गोन जोन को डिस्टर्ब करता था तो समझे कि शासन में आप आई ही नहीं सकते लेकिन जब से ये सरकार शासन में आई तो उसने वो नो गोन जोन का हमेशा वाइलेशन किया और यही कारण है कि ये तड़प CAA के रूप में सामने आई क्योंकि ये मानने को मैं राजी नहीं हूं कि जितने मुखिया यहां बैखे हैं उनको CAA कानून समझ नहीं आया मैं जानती हूँ कि वो इस कानून को बहुत अच्छे से समझते हैं और मैं मानती हूँ कि वो बहुत पड़े लिखे हैं लेकिन बाद जो दूसके वो लगातार आम जंता को गुमरा करने का काम कर रहे हैं वो लगातार लोगों को भढ़काने का काम कर रहे हैं इसके इक घर बनाने को लेकिन तुम तरस नहीं खाते बसियां जलाने को और कुछ लोगों का तो अगर आप इसी हास उठा के देखें तो वो बसियां जलाने में माहिर हैं मैं एक आकड़ा आपके सामने प्रस्तूत करना चाहती हूं अध्यक जी जो कि इस देश में दंगों से संबंदित है कोई बहुत अच्छी बात नहीं है लेकिन फिर भी मैं ये आकड़ा आपके सामने प्रस्तूत जरूर करना चाहती हूं कि देश में हिंसा हुई जब जब हिंसा हुई उसके लिए कौन लोग जिम्मेवार थे अध्यक जी उन सब के लिए एक अधिकतर जो अभी नहरू जी का भी नान लिया गया था कि कॉलर पकड़ लिया मैं वैसे बात नहीं करना चाहती लाहोर में भी ऐसा हुआ था 1946 में और उन्होंने का था तो मैं क्या करूँ और ये मेरे अपने परिवार का विशे है मैं आज वूँ उस बात को दोराना नहीं चाहती तो क्या रवईया था उसको तो आप छोड़ दीजे लेकिन दंगों का इतिहाद जरूर मैं बताना चाहूँगी जवाला नेरू जी के समय में 243 दंगे इस देश में हुए जो कि डॉक्यूमेंटेड है 1950 से 1964 के बीच में इंद्रा गांधी जी के राज में 1966 से 1977 और 1980 से 1984 के बीच में 337 दंगे इस देश में हुए एमर्जेंसी की मैं बात नहीं कर रही राजीव गांधी जी के राज में जो कि 1984 से 1989 तक का था 291 दंगे इस देश में हुए 1194 दंगों में से कॉंग्रेस का इतिहास है कि 871 दंगे उनके शासनकाल में हुए जिसका टोटल परसेंटेज 73 परसेंट आता है तो यहां बैठे हैं और जब इनको हम शहर और बाकी तरीके से जब देखते हैं तो उसमें आता है कि 10 बड़े दंगे 18 जो बहुत बड़े भ्यानक दंगे इस देश के हुए है 18 बड़े दंगे कॉंग्रेस की एलाइज और कॉंग्रेस के शासन में हुए है तीन प्रेजिडेंट रूल के दौरान हुए है चार अन्य दलों के बीच हुए है और केवल एक दंगा जिसको ये बार-बार याद करते हैं वो गुजरात लेकिन गुजरात का अगर इतिहास हम याद करें तो लोग हैरान होंगे कि गुजरात में हर साल दंगे होते थे और 2002 के बाद एक भी दंगा नहीं हुआ है अध्यक जी ये वो लोग है जिसके किरदार पे शेतान भी शर्मिंदा हो दाने जी जिसके किरदार पे शेतान भी शर्मिंदा हो वो आए है यहाँ हमें लसियत करने हो अध्याख जी दिल्ली की जनता क्योंकि मैं दिल्ली से हूँ और राजने से एकना लहें लेकिन मैं ये बताना चाहती हूँ कि दिल्ली की जनता आज वाकई रो रही होगी क्योंकि उन्हें अपनी गलतियों का खाम्याजा भुगत रही होगी फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री बस का किराया ये सब सोचकर करोडों की जो संपत्ती नश्ट हुई है वो याद कर रहे होंगे और अब मुझे लगता है इस शहर को जरूरत है एक फ्री इंटर स्टेट बाती ताकि लोग परिशान होकर जो बिजली शहरों से बिल्ली आते थे वापस अपने अपने शहर जाकर ज़रा शान्ती को महसूस कर सकें और महफूज महसूस कर सकें अद्यक जी अद्यक जी मैं एक कहने का तरीका है कि जिन लोगों ने दिल्ली को परिशान किया आज वही मज़रम लगाने की बात कर रहे है अद्यक जी इन्हों ने बात की इन्हों ने बात की चौरासी के दंगों की मनमौन सिंग जी की बात की मैं उनको ये बताना चाहती हूँ कि वो भूल गए वो भूल गए कि कुछ आरोपित लोग आज मुख्य मंद्री के पत पर भी विराजमान है कुछ लोग भूल गए मैं इनको ये भी बताना चाहती हूँ कि 36 गंटे के अंदर जो की बहुती ध्यावा रोप ले सकते लेकिन 36 गंटे के अंदर इन दंगों पर कंट्रोल किया गया जिसकी तैयारी आज अगर हम हाइं साइट में देखे तो महीने बड़ से चल रही थी नीरो नीरो बस नीरो बस फिड्लिंग नीरो बस फिड्लिंग बन रोम बस बर्लिंग आए थिक यूड रिमेंबर दो लेक्ट मिस्टर गाजीव गांदी की बड़ा पेड गिरता है तो दर्ती हिलती है दिली के एंपी जब दंगे हो रहे हैं तो सड़कों पर उतर कर उसको बेखाबू नहीं होने देना चाहते वो चाहते कि पुलीस अपनी कारवाई करे और पुलीस कारवाई करेगी अब आप अपने नेता से पुछ लीजे वो कहा थे उनसे भी पूछ लीजे नेता के आज पीछे मुड़के पूछ लीजे कहा थे पाकिस्तान और टेर्रिजम के ये खलाफ जरूर है लेकिन ये भूल गए कि उन्हीं के डर के मारे इन्होंने इतने दिन हिंदुश अनातियों को आज तक नाजिकता नहीं दी हेट स्पीचिस तो जितनी गिनवाई है उमार खालिच से लेकर तमाम लोग जो अपनी ओगनाईजेशन का नाम लिखते युनाइट अगेंस्ट हेट लेकिन ठीक उसके खिलाफ काम करते हैं वो हेट का प्रॉपिगांडा ही करते हैं ऐसी डिसेप्टिव राजनीती चल रही है इन्होंने ये भी कहा कि अजीट डोवाल को क्यों उतरना पड़ा अरे भाई NSA है NSA जो की सिक्योरिटी का इंचार्ज है वो उतरे तो मुसीबत और ग्रेम मंत्री का जब आप पूछते हैं तो वो सुपरवाइजरी बॉड़ी है और उनको पता है इस बात का बहुत अच्छी तरीके से कि अगर वो किसी भी दंगा क्षेत्र दंगा पीड स्थाने में जाके बैठ जाये क्या ताकि पुलीस उनकी निग्रानी उनकी तरफ ही देखने लगे और अपना काम ना करे क्या चाहते हैं आप 24 तारीक को दिल्ली में जब हिंसाब भड़की ग्रे मंत्री अपने निवास पर शाम 7 बजे और इसलिए मैं आपसे पूछती हूँ कि आप किस तारीक की बात कर रहे हैं दंगा 24 तारीक को शुरू हुआ है बारा साड़े बारा बजे दिन में और साथ बजे एक उच तरिये बैठक बुलाई गई जिसमें राश्ट्रिय सलाकार ग्रेह सचिव आईबी के निदेशक आईबी के अन्य उच अधिकारी और डिल्ली के पुलीस आयुक सब लोग शामि 25 फरवरी को ग्रेह मंत्री ने दिन की शुरुआत ग्रेह मंत्रा लेके अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठक से की इसके उपरां दोपैर 12 बजे ग्रेह मंत्री ने नौट ब्लॉक में प्रमुक राजनेतिक दलो और अधिकारियों के साथ दिल्ली की इस्तिती पर एक बार और बैठक ली। इस बैठक में श्री अनिल बैजल, उप्राजेपाल दिल्ली, अर्विन केजुरिवाल, मुक्हे मंत्री दिल्ली, सुभाश चौपडा, अध्यक्ष कॉंग्रेस दिल्ली, श्री मनोश्तिवारी भाजपा अध्यक्ष, दिल्ली से श्री रामवीर विदूडी, दिल्ली विजान सभाव में विपक्ष के नेता और अन्य लोग उपस्तित थे इस बैठक में ग्रह मंत्री ने उपस्तित लोगों से अनुरोध किया कि दलगत राजनीती से उपर उटकर इस्टित को नियनप्रित किया जाए ग्रह मंत्री ने सभी राजनेतिक दलों से अपील की कि वे लोगों के मन से भे और व्याप्त अफ़वाओं को दूर करने के लिए अपने सांसदों, विधायकों, पार्शदों और पार्टी कैडर को जनता के बीच और प्रभावित इलाकों में वरिष्ट पुलिस अधिकारिय इसके बाद पुन्हा दिल्ली में इस्थिती का मुल्यांकन करने के लिए नौर्ट ब्लॉक में ग्रह सचिव और निदेशक आईदी के साथ बैठर की गई दिल्ली पुलीस को सच्षक्ट करने के लिए श्री एन श्रिवास्तव को विशेश आयूक कानून एवं व्यवस्था न्यूक्ट किया गया शाम साड़े छे बजे ग्रह मंत्री ने अपने आवास पर ग्रह सचिव आईदी के निदेशक डिप्ती एनसे दिल्ली पुलीस आयूक श्री एसन श्रिवास्तव और अन्य अधिकारियों के साथ लंबी बैठर की इस बैठक में शांती बहाल करने और दिल्ली में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए सक्ष वैसले लिए गए ग्रह मंत्री ने दो बजे सुबा तक इस्थिती का आकलन किया 26 परवरी को ग्रह मंत्री बारे में जान्पी इसुप लाप्स करने के लिए वरिश्ट अधिकारियों के साथ सुभा समिक्षा बैठक ली इसके उपरान ग्रह मंत्री ने दिल्ली की इसुथिके बारे में मन्त्री मंडल को अफ़कत कर आया आप क्याबिनेट की मीटिंगी बात कर रहे थे इसके बाद दिन में श्री अमिशा आने ग्रह मंत्री ने दिल्ली की स्थिती के बारे में ग्रह सचिव और आईवी के निदेशक बैकर की शांग को ग्रह मंत्री ने दिल्ली की स्थिती के बारे में समिक्षा बैकर की जिसमें र अब भी आप जानना चाहते हैं ग्रह मंत्री क्या कर रहे थे? अद्याख जी एक साल पहले मैंने एक किताब New Delhi Conspiracy लिखी थी और उसमें एक शब्थ था Political Liology Political Liology is the art of using lies as a weapon in politics and this is precisely what opposition is doing today अद्याख जी create three answers उसमें कुछ advice है मैं पढ़ देती हूँ अब मुझे नहीं मालूमता कि जो मनगडन किताब है वो सच होने जा रही है इसको advice किया गया what's happening in the current politics are true enactment so like the fiction some international powers have succeeded in creating many freelancers of chaos in India who are constantly working for their sponsors against the interest in India bring all of them together, organize them, finance them and coordinate with them to spout multiple voices opposition from across different fields, academia, literature, art and culture and these merchants of chaos is what is being enacted out today आज जो आपको दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है यही merchant of chaos जो काम कर रहे हैं देश के विरोज में और मुझे कोई शक नहीं है कि यह sinister plot को काम करने में बहुत सारे लोग शामिल है और यह जो proxies वाली बात है वो भी सब के सामने शाबित हो रही है अंत मैं अद्यक जी मैं आफरीन फातिमा का एक बयान जरूर बताना चाहते हूँ एक छात्रे JNU की उनका एक बयान सर्फिस हुआ जिसमें उन्होंने कहा कि It is not about saving democracy It's not about constitution or preserving spirit of secularism in India Putting up Indian flags and reading preambles of constitution मैं opposition को खासतोर पर याद दिलाना चाहती हूँ कि अगर वो preambles में socialist secular word की बात करते हैं तो वो 1976 में amendment करके किया गया था और उस preambles को उस समय amend किया गया था जब opposition के तो लोगों को जेल भीजा गया था अरे हिंदूर अरे वही तो हम बता रहे हैं आपको हिंदूर अद्याश जी जब संविदानी secular है हमारे विचार ही secular है हमारे विचारों को secular हो कि यह किसी के कहने की जरुरत नहीं है और यही कारण है हमुद की दो लाइन में में बात जरूर कहना चाहती हूँ कि इन्होंने कहा कि इसाई धर्म में 72 फिरके हैं और यहुदियों के 71 फिरके हैं और मेरे धर्म के अंदर एक दिन ऐसा आएगा कि 73 फिरके होंगे मुझे खुशी है आज इस बात की कि इस secular देश के अंदर वो 73 फिरके हैं कोई भी मुसल्मान मानने वाले देश में 73 फिरके नहीं है वो आपस में कभी सुननी को शिया नहीं पसंद, किसी को एमडी नहीं पसंद, किसी को हजारा नहीं पसंद ये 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 देश है तो कॉल्ड हिंदू राष्ट जिसके अंदर वो तमाम प्रके मौजूद है और उसका कारण ही यहां के बहुत संख्यक है मैं अंत में ग्रह मंत्री जी को एक बात कहना चाहती हूँ कि आपने जो भी राष्ट रहित के तमाम मंत्री जी के नित्यत में इस देश में काम हुए है आप उन कामों को जारी रखिये क्योंकि वही देश निर्मान के सबको एक सुत्र में बानने वाले काम है और बहुत अंख्यक भले ही चुप है लेकिन वो चुपी के साथ आपके साथ चटान बनके खड़ा हुआ है सुजन में चोट खाता है छेनी और हतोडी का वही पाशान मंदिर में भगवान होता है जैहिल